हलो दोस्तों, संख्यापद्ध्यति यानि नंबर सिस्टम्स के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाओं का प्रयोग कर कुछ प्रशन हल करेंगे चलिए शुरुवात करते हैं पहले प्रशन से दी गई संख्याओं में से परिमे और अपरिमे संख्याओं को पहचानिए दोस्तों, पहली संख्या में करणी में 11 यह एक अपरिमे संख्या है इसका दश्मलो प्रसार अनवसानी अनावर्ती है उसमें साथ जोडने पर भी उसका दश्मलो प्रसार अन्वसानी अनावर्ती ही होगा इसलिए यह एक अवपरिमे संख्या है दूसरी संख्या है पाई बटे तीन हम जानते हैं कि पाई एक अवपरिमे संख्या है और इसका दश्मलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती है तीन से भाग देने पर भी यह अनवसानी अनावर्ती ही होगा यानि यह भी एक अवपरिमे संख्या है तीसरी संख्या में करणी में तीन यह अवपरिमे संख्या है परन्तु यहां अंश और हर दोनों में करणी में तीन है जो एक दूसरे से कट जाएंगे तो हमें 11 बटे 2 मिला यह एक परिमे संख्या है अब आखरी संख्या लेते हैं यहाँ दो कर्णी में 5 में से कर्णी में 5 घटाने पर हमें मिला कर्णी में 5 और यह एक अवपरिमे संख्या है दोस्तों चलिए अगले प्रशने की ओर बढ़ते हैं इन वेंजकों को सरल कीजिए दोस्तों पहला वेंजक देखिए यह A धन कर्णी में B गुणे A रिंड कर्णी में B के रूप में दिखाई दे रहा है यहाँ A है 8 और B है 23 तो चलिए इस सर्वसमिका A धन कर्णी में B गुणे A रिंड कर्णी में B बराबर A का वर्ग रिंड B का उपयोग कर हम इसे हल करते हैं हल करने पर उत्तर मिला 41 दोस्तों अब दूसरा वेंजग देखिए यह सर्वसमिका करणी में A धन करणी में B के वर्ग के रूप में है यहाँ A है 2 और B है 3 इस सर्वसमिका का उपयोग कर हम इसे आसानी से हल कर सकते हैं अब लेते हैं अगला वेंजग छे धन करणी में 5 गुणे 2 धन करणी में 3 इस वेंजग में हम सर्वसमिका करणी में A धन करणी में B गुणे करणी में C धन करणी में D बराबर करणी में A C धन करणी में A D धन करणी में B C धन करणी में B D का उपयोग करेंगे यह बहुत आसान है आप वीडियो पॉस करके इसे खुद हल करने का प्रयास करें और देखें कि आपको यही उत्तर प्राप्त हो रहा है या नहीं अब लेते हैं आखरी वेंज़त यह सर्वसमिका करणी में A धन करणी में B गुणे करणी में A रिण करणी में B के रूप में है इसे आप खुद हल करें तो दोस्तों आज के सत्र में बस इतना ही इस सत्र में हमने वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाओं का प्रयोग कर कुछ प्रशन हल किये मिलते हैं अगले वीडियो में इसी से संबंधित कुछ तत्यों के साथ धन्यवाद